है। अब ये क्या होता है, ये मैकेनिकल रेक्टिफायर की तरह वर्क करता है। किसकी तरह? Is a mechanical rectifier. क्या है? कम्यूटेटर एक मैकेनिकल रेक्टिफायर है। कैसे है? विच कन्वर्ट, किसको कन्वर्ट करता है? एसी करंट को डीसी में चेंज करता है। In case of generator, generator में ये करता है एसी को डीसी में। आगे इसका पॉइंट लिखा हुआ है डीसी को एसी में चेंज करता है मोटर में। अब आपको ये समझना होगा यहाँ पर, ये पॉइंट बहुत ही एग्जाम में बार बार ये जेई और एई एग्जाम में पूछा जाता है। जब ये एसी को डीसी में चेंज करेगा तो वर्क करता है रेक्टिफायर की तरह, ठीक है। जब ये डीसी को एसी में चेंज करेगा तो ये वर्क करेगा कन्वर्टर की तरह। तो इन्वर्टर की तरह वर्क कर रहा है जनरेटर में और कन्वर्टर की तरह वर्क कर रहा है मोटर में। ये यहाँ पर बार बार क्वेश्चन जेई के और एई एग्जाम में पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन हो जाता है स्टूडेंट, कम्यूटेटर जो मेड होता है किसका बनाया जाता है? ये कॉपर सेगमेंट का बनाया जाता है। किसका? इसको कभी कभार बोल देते हैं हार्ड ड्रावन कॉपर। किसका बनाया जाता है? हार्ड ड्रावन कॉपर सेगमेंट का बनाया जाता है। Insulated from each other by mica sheet and mounted on the shaft. अब आपको ये समझना होगा कि जो कम्यूटेटर है बनाया जाता है हार्ड ड्रावन कॉपर सेगमेंट का, और क्या होता है ये इंसुलेटेड होता है। किससे? माइका सीट से एक दूसरे से इंसुलेटेड होते हैं। और किस पे माउंट किया जाता है? शाफ्ट पर यहाँ पर माउंट किया जाता है। अब यहाँ पर और पढ़ लेते हैं। आर्मेचर कंडक्टर आर सोल्डर, क्या होते हैं? सोल्डेड होते हैं। किस पर? कम्यूटेटर सेगमेंट पर। अब आप बात आ गई यहाँ पर कि आर्मेचर कंडक्टर हम कैसे उस पर कनेक्ट करते हैं आर कम्यूटेटर पर, तो उनको यहाँ पर सोल्डिंग की जाती है, उनकी एक सूटेबल मैनर में की जाती है, जिससे कि हमें क्या होता है आर्मेचर वाइंडिंग वो देते हैं। और पढ़ लेते हैं इसके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट है great care is taken in welding the commutator because. Commutator के बनाने में बहुत ही क्या होता है ध्यान रखना पड़ता है। क्यों? क्योंकि any eccentricity will cause the brushes to bounce. क्या करता है, कोई भी एसेंट्रिसिटी क्या कर सकती है, ब्रुश को बाउंस कर सकती है। प्रोड्यूसिंग अनएक्सेप्टेबल स्पार्किंग, स्पार्किंग कर सकती है। The spark may burn brushes and overheat and carbonize the commutator. तो ये कुछ डिफेक्ट होते हैं जो अगर आप कम्यूटेटर को ध्यान से नहीं बनाएंगे, उनका जो निर्माण अच्छे से नहीं होगा, तो उस पर क्या क्या हो सकता है, ब्रुश जल सकता है एसेंट्री के कारण, कम्यूटेटर कार्बोनाइज हो जा सकता है, कार्बोनाइज जम सकता है और ओवर हीट हो सकता है। तो ये यहाँ से एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो रिलेटेड पॉइंट थे कम्यूटेटर के बारे में अक्सर आते रहते हैं जेई और एई और आईटीआई लेवल के एग्जाम में, वो यहाँ पर मैंने पूरे के पूरे कंप्लीट कर चुका हूँ। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकॉन को प्रेस कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे सबसे पहले। Thank you for watching this video and all the very best.